Like like
Like, like,
share share and comment.
share, share, and comment.
Subscribe to aunty's channel.
Bye to Pule
Aunty's channel.
Auntie channel.
Good boy.
Goodbye.
<laughs> अच्छा चलो अल्लाह हाफिज़ करो, बाय बाय कर दो, अल्लाह हाफिज़। इधर देखो ना, कैमरे में देखो, स्माइल स्माइल, मुझे देखो बेबी, इधर देखो।
हाँ?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? Allhumdolillah मैं बिल्कुल ठीक हूँ और एक नई सुबह के साथ एक प्यारी सी दिन का आगाज़ करते हैं। ये जी मेरी जान, मेरा हाँ का गोशा, मेरा जिगर, मेरा मोहम्मद रफ़ीउल्लाह अलीज़ई। ये जी आप लोगों को जैसे पता होगा कि लाहौर में स्मॉग है काफ़ी, तो वहाँ पे लॉन्ग वीकेंड था और ये घर आ गए Allhumdolillah Allhumdolillah. और फिर जब बच्चे आते हैं तो फिर बिरयानी भी ज़रूरी होती है, पकती है। तो बस ये खैर से कल पहुँचा है और संडे को खैर से इसकी वापसी होगी। तो फिर आपको पता है ना, जब ये आता है तो फिर हम लोग शुगल करते हैं इकट्ठे ही, और मैं शॉपिंग पे निकल जाते हैं या कहीं भी निकल जाते हैं। तो बस इसके साथ फिर यही मज़े होते हैं, वरना तो पता नहीं मुझे ऐसे लगता है कि जैसे मैं कितना अरसा गुज़र गया और मैं कहीं गई नहीं हूँ ना, क्योंकि जब से ये बड़ा हुआ है ना मैं इसके साथ ही जाती हूँ जहाँ भी जाती हूँ। तो माशाल्लाह माशाल्लाह। चलें चलते हैं, थोड़ा सा आपको भी अपने साथ ले जाते हैं जो सारा दिन हमने गुजारा आज का। खैर मैं इस वक्त थकी तो बहुत ज़्यादा बैठी हूँ, लेकिन चलें मैंने कहा मैं पहले व्लॉग एडिट कर लूँ फिर उसके बाद सो जाऊँगी, क्योंकि आज ना मोहम्मद की प्रेम नहीं थी हमारे पास, वो घर पे थी और मैंने उसको चल के मतलब उठा के चलती रही हूँ। तो मेरी सही वाली आज दुर्गत बनी हुई है। मेरा जो है ना, ना मेरे साथ इस वक्त कमर साथ दे रही है और ना ही मेरा हाथ जिस पे मैंने उसको उठाया हुआ था। अल्लाह उसको सेहत से ज़िंदगी दे, आमीन, लंबी हयाती हो मेरे बच्चे की। तो बस ये हालात हैं। और ये जी हम उनको लेने चल पड़े लेके, और उसके बाद फिर हमने मेरी जो बड़ी वाली भांजी हैं उनको और उनके बच्चों को लिया। आपको अपना दरिया भी दिखा दें, डेरा इस्माइल ख़ान का इंडस रिवर, सिंधु सिंधु दरिया, उसकी भी आपको सैर करा दें।
चलें जी, ये आफरीन आ गई हैं। आफरीन और मोहम्मद ने ना आज ट्विनिंग की हुई थी, दोनों को सेम एक जैसे कपड़े थे और माशाल्लाह माशाल्लाह दोनों बहुत प्यारे लग रहे थे। और प्लीज़ ज़रूर माशाल्लाह बोला करें जब भी मेरे बच्चों को देखा करें। तो बस ये है कि थोड़ी देर बाद कलर बहुत ही कोई लाइट था, लेकिन दोनों ने ही ना उसके कपड़ों का अपने हशर कर दिया, क्योंकि आपको पता है डेरा इस्माइल ख़ान में भी और खैर काफ़ी इलाकों में कल रात को बारिश हुई है और काफ़ी तेज़ बारिश हुई है। आंधी थी, उसके बाद बारिश हुई है। मैं तो खैर सो गई थी। मेरा जो बच्चा होता है मेरे पास काम वाला, वो बता रहा था कि रात को शायद ज़ालाबारी भी थी, लेकिन मुझे नहीं पता क्योंकि मैं सो गई थी। और मौसम काफ़ी अच्छा हो गया, ठंड हो गई है, लॉन रखने का मौसम आ गया है। और मैं आपको बता रही थी कि ये जो इन दोनों की ट्विनिंग हुई हुई है और एक जैसे इन्होंने कपड़े पहने हुए हैं, इस बेचारे इस सूट का <laughs> हशर ख्वार हो गया था। मतलब सुबह से लेके शाम तक या बारह से लेके छः बजे तक इनके दोनों के कपड़े बिल्कुल तबाह हो चुके थे। चलो वो तो छोटा है अभी चलना नहीं उसने स्टार्ट किया। और जो आफरीन भी भी हैं वो तो माशाल्लाह बड़ी हैं, लेकिन उन्होंने वहाँ पे ज़ाहिर है जो लॉन वगैरह होते हैं उनमें पानी लगा हुआ था रात का, कीचड़ बना हुआ था, तो उसमें वो घुस घुस के घुस घुस से उसने अपने कपड़ों का हशर कर दिया। जितने प्यारे ये दोनों <laughs> सुबह में लग रहे थे, उसी तरह इन्होंने अपने कपड़ों का बेइंतहा का हशर किया। बहरहाल बहुत मज़ा आया आज का दिन। मैंने कहा अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर करूँगी। अल्लाह पाक सबकी खुशियाँ बरकरार रखे, आमीन। और सबको खुश रखे अपने अपने घरों में, अपने बच्चों के साथ, अपने प्यारों के साथ, आमीन सुम आमीन। तो मेरे ये छोटे छोटे से जो बच्चे हैं ना, इनको देख के ज़रूर आप लोग ना माशाल्लाह ज़रूर पढ़ा करें। तो बस आ, इतना कोई ख़ास व्लॉग नहीं है आज, बस ये बच्चों का ही है कि इनको इंजॉय करवाया, इनको खिलाया, खाया पिया। काफ़ी देर हमने एफसी में आज बिल्कुल खामोशी थी, कोई लोग नहीं थे, रश नहीं था। और मैंने अभी कुछ दिन पहले बल्कि सुना है कि हमारा ये जो एफसी बारबेक्यू टू नाइट या नाइट जो भी इसका नाम है, ये ख़त्म हो रहा है, यानी कि दिसंबर लास्ट, ये नवंबर लास्ट मंथ है इसका। अब पता नहीं क्यों ख़त्म हो रहा है और ये सच है झूठ है ये भी नहीं पता, लेकिन हो रहा है ख़त्म। अल्लाह पाक की तरफ से खैर हो। हमारे तो घर के साथ था और हम तो इंजॉय करते थे बहुत ज़्यादा, बल्कि हम ही क्या काफ़ी लोग बाहर से भी बहुत लोग आते थे इधर, और अंदर से जैसे कि कैंट के अंदर के जो लोग हैं तो रोज़ाना शाम को यहाँ पे बच्चे भी खेल रहे होते थे। इन्होंने बहुत अच्छा सा सेटअप बना दिया था, देख सकते हैं आप लोग, बल्कि मेरी बहुत सारी वीडियोस में आप लोगों ने देखा होगा।
और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं अगर किसी और को भी पता है कि ये वाकई में ख़त्म हो रहा है या पता नहीं झूठ है या जो भी र्यूमर्स हैं, लेकिन सुनने में यही आ रहा है कि ये ख़त्म हो रहा है। यानी कि ये जो नवंबर मंथ है ना, ये इसका लास्ट है, इसके बाद ये नहीं होगा। यानी कि I think ये लोग ठेके पर इन्होंने लिया हुआ था एफसी से, तो या तो किराया बढ़ा दिया है या पता नहीं क्या वजूहात हैं, या इतना चल नहीं रहा या पता नहीं क्या। क्योंकि अभी अल्लाह माफ़ करे हमारे डेरा इस्माइल ख़ान में अभी ब्लास्ट हुआ था कुछ दिनों पहले, आप लोगों ने भी सुना होगा, जो डेरा से बाहर के लोग हैं, बम ब्लास्ट हुआ था टांक अड्डे पे और काफ़ी मतलब लोगों की डेथ हुई है, उसमें बच्चों की भी डेथ हुई है, क्योंकि वो I think school की छुट्टी का टाइम था या मतलब ऐसे ग्यारह बारह का टाइम था। और वो जो जगह है जहाँ पे ये ब्लास्ट हुआ था, बहुत ही ऐसे रश वाला एरिया है वो। तो अल्लाह माफ़ करे, बस अल्लाह पाक, पता नहीं ये दहशत गर्दी कब ख़त्म होगी हमारे मुल्क से। तो उसकी वजह से मे बी इन्होंने पाबंदी लगाई है, या उससे पहले की भी I think कुछ इस तरह की स्ट्रिक्टनेस थी कि बिल्कुल बाहर से लोग आ नहीं रहे थे, वरना वीकेंड्स पे तो खैर ये बहुत भरा होता है। जुम्मा हफ्ता इतवार तो तीन दिन तो ये बहुत ज़्यादा भरा होता है, यानी कि जगह नहीं होती है मतलब बैठने की, ना ही लेडीज़ एरिया में ना जेंट्स एरिया में। लेकिन बकौल इन लोगों के कि ये अब इसलिए ख़त्म कर रहे हैं कि इन्होंने किराया बढ़ा दिया जगह का, और जैसे कि बिजली के बिल हैं वो भी बहुत ज़्यादा आ रहे थे और इतनी इनकम नहीं थी जितना कि उन्होंने रखा हुआ है अपना स्टाफ भी और और भी चीज़ें होती हैं ना, तो बस उनकी इतनी इनकम नहीं थी जितना उन्होंने, वो कह रहे थे कि भाई हमारा ना लग जाता है, लागत ज़्यादा है। तो बस अल्लाह पाक हर किसी को अच्छी रोज़ी दे, अच्छा रोज़गार दे, आमीन सुम आमीन। लेकिन हम लोगों के लिए ना ये एक प्यारी सी जगह थी, क्योंकि हमारे डेरा में ना एक पर्दे का माहौल है। हम लोग बाहर जितने भी रेस्टोरेंट्स हैं वहाँ पे एक तो मर्द हज़रात हमारे अलाउ नहीं करते, लेडीज़ भी अकेली नहीं जा सकती हैं। और उसके अलावा एक दो जगह हैं, टेस्टी बाइट्स है या फिर पिज़्ज़ा, वो लासानी पिज़्ज़ा है, इन दोनों में फिर भी मतलब लेडीज़ जगह, लेडीज़ के फैमिलीज़ की जगह बनी हुई है। लेकिन वो भी इस तरह का है कि हमारे शहर के साइड पे ही हो जाती हैं जगह, लेकिन उनकी, उनके हॉल्स हैं। यहाँ पे ये लॉन था, बड़ी बड़ी जगह थी, इन्होंने सही ये पार्क का एरिया बनाया हुआ था, तो बस अच्छी जगह थी। चलें अल्लाह करे कि ये अगर जो ठेकेदार साहब हैं ये छोड़ रहे हैं तो अल्लाह करे कोई और ले ले और ये रहे इस तरह। इन्होंने बनाया तो बहुत अच्छा था, ये हुजरा भी बनाया था और भी बहुत सारी चीज़ें, यानी कि काफ़ी सारे अलग अलग इन्होंने छोटे छोटे केबन्स भी बनाए थे फैमिली के लिए, जैसे कि पर्दे का माहौल है। उसके अलावा बाहर भी जगह थी, जेंट्स का अलग हॉल था, लेडीज़ और फैमिलीज़ का अलग हॉल था। चलें अल्लाह पाक खैर करे हर तरफ, अल्लाह करे कि ये र्यूमर्स हों और सच ना हो और ये ख़त्म ना हो।
और अल्लाह पाक उनकी रोज़ी में बरकत डालें और अल्लाह करे कि वो ये चलता रहे। और अगर बंद हो गया तो चलें, कोई मसला नहीं, खैर है। उसके बाद जी मैं इन बच्चों को लेकर गई थी, इधर गोल्फ़ क्लब है, ट्रैक भी है साथ में, वॉकिंग ट्रैक भी है हमारे घर के पास ही, ये जगह भी हमारे घर के पास ही हो जाती है। तो ये बच्चे माशाल्लाह बहुत खुश थे, ख़ासकर मेरा मोहम्मद बहुत खुश था, बहुत खुश था। यहाँ पे ना बर्ड्स की ना आवाज़ से ना वो वो जो चहकार होती है उससे इतना खुश हो रहा था माशाल्लाह माशाल्लाह। और आफरीन भी बहुत खुश थी माशाल्लाह से, और इन्होंने यहाँ पे बहुत इंजॉय किया। यानी कि हमारा एक बहुत ही अच्छा दिन और बहुत ही मज़े का दिन गुज़रा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के शुक्र से, अल्लाह के फ़ज़ल से। और उसके बाद इंशाअल्लाह ताला आगे मैंने कुछ और चीज़ें बनाई हैं, मैंने ग्रॉसरीज़ की थी और इस दफ़ा मैं आपको बताऊँ मैंने जो ग्रॉसरीज़ की हैं उनमें से ज़्यादातर ग्रॉसरीज़ मैंने, ज़्यादातर नहीं सॉरी, अक्सर मतलब सारी चीज़ें मैंने सिर्फ शैम्पू छोड़ के, क्योंकि शैम्पू हमारे डेरा में नहीं मिल रहा था बिल्कुल भी। जितने भी स्टोर्स हैं मैं मैं सी एस डी से शॉपिंग करती हूँ। अगर मेरा मतलब thirty to thirty five like grocery बनती है तो इस इस दफ़ा ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव तक की बनी है। और हमने सारी वो चीज़ें ख़रीदी हैं। मैं नेक्स्ट आपको व्लॉग दिखाऊंगी, छोटा सा मैंने व्लॉग वहाँ पे शूट किया है। आ, हमने वो सारी वो चीज़ें ख़रीदी हैं जो पाकिस्तानी हैं, हमने कुछ भी दूसरे मतलब ब्रांड्स का नहीं लिया। खैर हमें, मैं अपना बताऊं, बाकियों का मुझे नहीं पता, मुझे इन चीज़ों का पता नहीं था कि ये सब कुछ सनसिल्क है और ये जो कुछ भी है ये बाहर के। हम तो समझते थे कि हमारे पाकिस्तानी हैं और यही कंपनियां बाहर की भी होती हैं, तो वो इम्पोर्टेड भी पड़े होते हैं तो वो महंगे होते हैं, तो जो ये पाकिस्तानी जो है ना ये पाकिस्तान बनाता है। बहरहाल हमें पता नहीं था, मुझे मुझे सॉरी मुझे पता नहीं था कि ये सब कुछ बाहर का है, हमारा कुछ भी नहीं है। अब जब ये हमने बायकॉट का चलाया है सारा, और मैं इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह बायकॉट करूँगी भी सही, और मैंने किया भी है, तो अब जाके पता चला है कि ये चीज़ें हमारी हैं ही नहीं। सारा कुछ हमने अपने मतलब ज़िंदगी में इनको लागू कर दिया है, हमें पता भी नहीं था आज तक इन चीज़ों का कि ये चीज़ें हमारी हैं या किसी बाहर ममालिक की हैं। चलो नेस्ले का पता है या दो कुछ कुछ इस तरह की चीज़ें हैं जिनका पता था, बाकियों का नहीं था पता। वो नेक्स्ट व्लॉग में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। अभी ये मैंने आज जो हमने दिन गुजारा माशाल्लाह बहुत मज़ा आया, बहुत इंजॉय किया। और वो सर्फ एक्सेल कहते हैं ना दाग तो अच्छे होते हैं, तो अभी सॉरी आफरीन ने आज इतने दाग लगाए, इतने दाग लगाए कि पता नहीं अब उसकी अम्मा जी वो जो लाइट स्काई ब्लू कलर का जो ड्रेस है ये धुलेगा कैसे, <laughs> मुझे इसकी ये समझ नहीं आ रही थी। <laughs> चलें आप लोग भी दुआ कीजिएगा कि ये धुल के साफ़ सुथरा हो जाए, दोबारा से पहनने के काबिल हो जाए। और इंशाल्लाह नेक्स्ट फिर किसी और व्लॉग में मुलाकात करेंगे, किसी और में नहीं, नेक्स्ट मैं आपको शॉप में व्लॉग दिखाऊंगी जो मैंने ग्रॉसरीज़ की शॉपिंग की है। चलें मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए दुआओं में याद रखिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक कर लें। जज़ाकल्लाह, बहुत बहुत मेहरबानी देखने के लिए जो जो मुझे देख रहा है। अल्लाह हाफिज़।